इतना आक्रमक तेवर अपनाने की क्या जरूरत है जो अन्य जो आपके कारकरताओं की हत्या का आरोप है उस पर मैं आऊंगी सा लेकिन आप ही के कुछ बयान मैं आपको पढ़कर सुनाना चाहती हूँ आपने पहले कहा है कि बदलाओं होगा और साथी वो आप ही सुना दीजे आपने जो कहा है वेने आपकी तीन-चार बयान बदलाओं होबे बदलाओं होबे मतलब बदला भी लेंगे राजनीती में बदला क्या चीज़ है सर आप देख रहे हैं जब इंसा का इतिहास रहा है फिर ऐसे उक्साने की क्या ज़र्वत है हमारे चीज़ मिनिस्टर ने स्लोगन दिया था 11 में कि बदल होए बदला नहीं लेंगे बदल होगा लेकिन आज उनसे ज्यादा बदला कूलर है हमारे 132 कारकरतां की जो मोते हुई है उन्हीं के कारकरता गुंडा और पूलिस के दौरा हुआ है मेरे उपर 6-6 बार आकरों मेर लेकिन दादा उनका कहना है कि जहां पर भी किसी की मौत होती है या हत्या होती है तीमची तो यह कहती है वो कह रहे हैं कि आप चले जाते हैं उनकों कहते हैं ये तो हमारे बीजेपी के कार करता है ये कहना है उनका कि आप लोग लाशों की राजनीती कर रहे हैं इस पर क्या जवाब होगा नहीं लास की राजनीती तो महुता बिनरजी ने किया है जंगल महल में 200 किलमेटर दूए कोई मारा जाता था उसका लास लगे कलकता में रोड जाम करते थे हमने इस पर कर राजनीती नहीं की है हमने अरूब लगाया है एक नौजवान कारकरता 22 साल का उसको मार के पेड़े मे एक सिक नेताओ को मरा जा रहा है एक नहीं हर दो-तिन दिन में घटना होती है दुरगा पूजा के शमाई भी 6-6 लोगों की हत्याइं हुई है तो अगर हम आरूब लगाते हैं कि बेमुनियाद और एक काभी सजा किसी का हत्याकारी को नहीं हुई है हर रोज यहां बलातकार और हत्य होती महिल्हा होगी किसी पर ना तो चार सीट है ना तो किसी को सजा है इसका मतलब यह सरकार की पलिशी बन चुकी है भैवय पाइदा करके हिंसा करके सत्ता पर काभीज रहे है आप कहरें कि सरकारी तंत्र अफसर सब जान बूच कर BJP को टागेट करते हैं या BJP को किसी ना किसी तरीके से नुक्सान पहुचाते हैं वो तो कहते हैं कि राज़ जिपाल तक BJP की भाशा बोल रहे हैं ये जो बात हम किसी खुश को उठाने का हिम्मत नहीं है आपका मीडिया और भागा कुछ नहीं है तो इस परकार डराने के जो डर का बातावन बना है किसी ने उसका और खड़नर नहीं करता है कोई आवज नहीं उठाता है अगर गवर्नर यहां आ करके ओ संगविधान का प्रतिरूप है वो इस परकार विश्वय पर उंगली उठाते हैं तो उसमें दोस क्या ह इनके पास उसका कट नहीं है उनको ब्यक्तियोत रूप से आक्रमन करते हैं और पानित करते हैं उनके बारे में क्या क्या भासा प्रोयक्त करते हैं खुद ममता बनार जी करती है तो यहां तो मैंने सोजन ने भी नहीं है नीती भी नहीं है संगविधान नहीं है लोग तंत् दर्श की राजनीती रही है बामदलों के गड़ को उन्होंने किस तरह से ललकारा चुनौती दी सत्ता में आई लगातार एक लोग प्रियों मुख्यमंत्री के तौर पर वहां पर रहे हैं आप लोग अप चुनौती दे रहे हैं उनका यह कहना है कि बाहरी लोग चुकि आपक आपके बंगाल की फिजा खराब कर रहे हैं हिंसा फैला रहे हैं इस पर आपका जवाब पर लोग इतने नाराज थे उनकी राजबी ऐसी घिरुणा इसे हिंग सक था उससे बचने के लिए लोगों ने दूस्टे उनको माध्यम के रूप में लिया ना तो महमता बिना जी का कोई विचार है नो कोई कार्यपद्धती है ना कोई संगठन है ना कोई लोग तंत्रीक को रोक करके सत्ता उपोह करना आप देखे 118 नीगाम और विधान परिसाथ नगर परिसाथ का चुनाओ बाकिए एक शाल नेड़ साल दो साल से क्यों नहीं चुना होता है हाईदराबाद में हो सकता है रायस्तान में लद्दाग में और बोडो लेंड में हो सकता है बंगाल क्यों नहीं चुना करते हैं दो-दो साल से लोगों की बंचीत कर रहें सेवा से क्यों प्रतिनीदी नहीं है यह इसका मतला आप डरती है कि चुना होने से भाजपा जीत जाएगा जो लोग तंत्रिक व्यवस्ता को संबान नहीं देती है उनको क्या किया जाए तो इस प्रका आएगा जाएगा